Hi everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So NTA UGC NET re-examination के मॉर्निंग शिफ्ट का detailed analysis मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। इससे आपको एक clear idea हो जाएगा कि examination का लेवल क्या था, क्या प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के पैटर्न को ही पेपर में फॉलो किया गया है, ओवरऑल हमारा पेपर हार्ड था, इजी था या मॉडरेट था। इसके साथ ही स्टूडेंट्स मैं आपको ये भी बताऊंगी कि हर यूनिट में से किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए थे, क्या स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा थे, क्या रीअरेंजमेंट वाले क्वेश्चन ज्यादा थे, क्या ओवरऑल पैटर्न रहा है पेपर का, वो सब चीजें हम देखेंगे। एंड ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि स्टूडेंट्स आगे आने वाली शिफ्ट्स में भी इसी पैटर्न को फॉलो किया जाएगा जो डे वन की फर्स्ट शिफ्ट में फॉलो किया गया था। ओके, तो चलिए फिर इसी के साथ analysis को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले मैं बताती हूँ जो ओवरऑल examination का फीडबैक स्टूडेंट्स का हमारे पास आया है, सबका यही कहना है कि पेपर हमारा इजी टू मॉडरेट था, हार्ड अभी तक पेपर किसी ने भी नहीं बोला है। एंड ये भी बोला गया है कि प्रीवियस ईयर examination के लेवल के हिसाब से ही हम लोगों का ये वाला पेपर भी था। ठीक है, अब प्रीवियस ईयर examination में स्टूडेंट्स आप ये बिल्कुल मत समझिएगा कि 18 जून को जो पेपर हुआ था उस लेवल का आपको पेपर मिलेगा, ऐसा नहीं है। मैंने आपको पहले भी कहा था कि दिसंबर 2023 तक के जो पेपर्स हैं उनको अच्छे से पढ़िए, उसी लेवल का ये पेपर था। यही अभी तक के हर हमारे स्टूडेंट ने हम लोगों को फीडबैक दिया है। ओके, ठीक है, सो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें थी। ओवरऑल इजी टू मॉडरेट था, जो क्वेश्चंस थे वो PYQ बेस्ड थे। आगे अब यूनिट वाइज analysis हम लोग करते हैं। तो सबसे पहले आईसीटी में देखिए स्टूडेंट्स, आईसीटी में एक क्वेश्चन पूछा गया था वायरस, जो कि हम लोगों ने अभी कुछ दिन पहले ही पढ़ा था, वायरस भी पढ़ा था जिसमें मैंने आप लोगों को ट्रोजन हॉर्स भी बताया था। तो यहाँ से आप लोगों को पेपर में क्वेश्चन देखने को मिला है। ठीक है, ये आप लोगों को क्वेश्चन देखने को मिला था आईसीटी यूनिट में से। सो नेक्स्ट जो हमारे स्टूडेंट्स हमें बता रहे हैं वो बता रहे हैं लॉजिकल रीजनिंग यूनिट का। सो लॉजिकल रीजनिंग यूनिट में इंडियन लॉजिक वाले पार्ट से एक क्वेश्चन आया था। एक क्वेश्चन ये बोल रहे हैं कि फैलेसी में से आया था। मैंने आप लोगों को बताया है कि फैलेसी तो एक ऐसा टॉपिक है जो बिल्कुल मिस आपको नहीं करना चाहिए। और लॉजिकल रीजनिंग में से तीसरा क्वेश्चन बताया जा रहा है इक्विवेलेंट। इक्विवेलेंट जो हम लोगों ने ए ई आई ओ वाला कॉन्सेप्ट पढ़ा है ना, उसी में से पूछा है कि दो स्टेटमेंट्स कौन-कौन से इक्विवेलेंट होंगी, ये हम लोगों को आइडेंटिफाई करना था। ठीक है, ये हम लोगों को आइडेंटिफाई करनी थी चीजें। सो ये आप लोगों से पूछा गया था। इसके अलावा एज एक्सपेक्टेड वन क्वेश्चन आया था एनईपी 2020 से, और इसमें जो टारगेट मैंने आप लोगों को बताया था टारगेट बेस्ड ही क्वेश्चन होगा। ये चीज फिलहाल क्लियर नहीं है, लेकिन डेफिनेटली टारगेट बेस्ड क्वेश्चन होगा या फिर एनईपी की रिकमेंडेशन में से आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाएगा। ठीक है, क्लियर है? नेक्स्ट जो है रिसर्च एप्टीट्यूड की बात की जा रही है। रिसर्च एप्टीट्यूड में आप लोगों से प्लेजियरिज्म, प्लेजरिज्म का क्वेश्चन पूछा गया था। साहित्यिक चोरी जो होती है, साहित्यिक चोरी का बिल्कुल एक अपडेटेड क्वेश्चन आया था। तो आप लोगों का अगर फिर से एग्जाम मतलब री एग्जाम आपका एक दो दिन बाद भी है स्टूडेंट्स, तो आप लोग प्लेजरिज्म से रिलेटेड जितने भी सॉफ्टवेयर्स हैं ये पढ़ लीजिए, जितने भी गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स हैं प्लेजरिज्म को कंट्रोल करने के लिए, ये आप लोगों को जरूर पढ़कर जाना है। ठीक है, यूनिट नंबर फाइव में से नंबर सीरीज का क्वेश्चन आया था। मैं उम्मीद कर रही हूँ आप सब लोग इन चीजों को नोट जरूर कर रहे होंगे। नंबर सीरीज का क्वेश्चन आया था। इसके अलावा एक टॉपिक हम लोगों ने पढ़ा है क्रॉस सेक्शनल। ठीक है, क्रॉस सेक्शनल जो टॉपिक है यहाँ से क्वेश्चन एक्सपेक्टेड था और यही पेपर में पूछा गया था। मैथ्स में नंबर सीरीज के अलावा आप लोगों से परसेंटेज का क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत टफ भी नहीं था, अगर आपने practice की होती तो वो फिर चीजें इजी हो जाती है आप लोगों के लिए। ठीक है, then students reading comprehension, okay so reading comprehension के लिए फिलहाल जो फीडबैक आया है उसमें यही बताया जा रहा है कि ये बहुत इजी था, इजीली इसमें क्वेश्चंस के आंसर भी मिल रहे थे। और कई बार ऐसा होता है ना रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में लैंग्वेज बहुत टफ यूज की होती है, इंग्लिश बहुत भारी यूज की होती है जो समझ में नहीं आती है एक बार में। ऐसा कुछ भी स्टूडेंट्स हमें बता रहे हैं कि नहीं था, काफी ज्यादा इजी पैसेज था, काफी आसानी से इसमें आंसर्स हम लोगों को मिल रहे थे। ठीक है, और डेटा इंटरप्रिटेशन की अगर बात की जाए unit number seven, so data interpretation में इंटरेस्ट में से क्वेश्चन पूछा गया था, सिंपल इंटरेस्ट वगैरह जो हमने बताए हैं। सो एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड कुछ डेटा था और इंटरेस्ट वाला बेस्ड क्वेश्चन था, तो इसमें भी अगेन यही है, मैं नहीं बोल सकती इजी था कि मॉडरेट था। डीआई पूरा का पूरा डिपेंड करता है कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है, ठीक है, कि आपने कितना उस चीज को practice किया है, उसी पे आपका डीआई निर्भर करता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स नेक्स्ट चीज जो आप लोगों को पूछी गई थी वो हम लोगों ने देखिए रिसर्च एप्टीट्यूड में टाइप्स ऑफ टेस्ट बताया था मैंने। हाइपोथेसिस टेस्टिंग होती है ना, उसमें बहुत सारे टेस्ट होते हैं, जैसे टी टेस्ट है, जी टेस्ट है, अनोवा टेस्ट है, वो सब हमने अभी कुछ दिन पहले ही लाइव क्लास में पढ़ा था। सो रिसर्च एप्टीट्यूड में से टाइप्स ऑफ टेस्ट का एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था। क्लियर है इतना? नेक्स्ट हम जाते हैं हायर एजुकेशन यूनिट पर। हायर एजुकेशन में आप लोगों से आप लोगों से एंशिएंट यूनिवर्सिटी में से एक क्वेश्चन आया था, ठीक है, एंशिएंट यूनिवर्सिटी से एक क्वेश्चन आया था और उसके साथ ही डॉक्टर अंबेडकर यूनिवर्सिटी, डॉक्टर अंबेडकर यूनिवर्सिटी से क्वेश्चन पूछा गया था। यहाँ पे स्टूडेंट्स आप लोगों को इससे क्या पूछा हो सकता है, ये स्टूडेंट ने नहीं बताया। हो सकता है कि ईयर ऑफ एस्टैब्लिशमेंट पूछा गया है, कब ये यूनिवर्सिटी बनी, किसने ये यूनिवर्सिटी बनाई, ऐसा कुछ हो सकता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं होगा। पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट में स्टूडेंट्स हम लोगों ने लास्ट एग्जामिनेशन में देखा था, ब्रीडर रिएक्टर में से क्वेश्चन थे, है ना, जो हमारा जून में हुआ था, अठारह जून को पेपर, उसमें ब्रीडर रिएक्टर का एक क्वेश्चन आया था, वैसा ही क्वेश्चन ब्रीडर में से पूछा गया था। और मैक्सिमम क्वेश्चंस जो हैं वो आप लोगों से पूछे गए थे statement based. Statement based questions कैसे हमें करेक्ट आंसर तक पहुंचाना है, कैसे हम आसानी से एलिमिनेशन मेथड यूज कर सकते हैं, ये आपको तरीका यहाँ पर फॉलो करना है। और इसके साथ ही मल्टीपल ऑप्शंस वाले क्वेश्चंस बहुत ज्यादा पेपर में आए थे, ठीक है, मल्टीपल ऑप्शंस वाले क्वेश्चंस आए थे जो कि हमेशा डिमांड करते हैं कि आपकी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी होनी चाहिए। रिसर्च एप्टीट्यूड की बात करें तो एक टॉपिक सैम्पलिंग, देखो कल ही मैंने आप लोगों को बताया था कि सैम्पलिंग बहुत जरूरी है। सो सैम्पलिंग में से एक क्वेश्चन आया था जिसमें बेसिकली नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग की बात की गई थी। Okay, brain of computer, very easy question, brain of computer में से क्वेश्चन आया था। अभी तक आईसीटी में हमने नंबर सीरीज वाला क्वेश्चन नहीं देखा है, मेमोरी कन्वर्जन वाला भी नहीं देखा है, तो मैं यही कह सकती हूँ कि काफी इजी पेपर आ रहा है। अब कैसे लॉजिकल क्वेश्चन पूछे जा रहे होंगे वो उसी वक्त पता चलेगा आप लोगों को। देखिए टॉपिक सारे पढ़े हुए हैं, लेकिन उसमें से क्वेश्चन कैसे आएंगे ये जरूरी है जानना। ओके, फैलेसी मैंने आपको बता दिया, फॉर्मल फैलेसी पूछा गया था, ए ई आई ओ वाला कॉन्सेप्ट मैंने बता दिया, उसमें पूछा था कि इक्विवेलेंट कौन सी स्टेटमेंट्स होती हैं, इसका रूल आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा पूछा गया था न्यूक्लियर फिजन। न्यूक्लियर फिजन आज तक पेपर में काफी समय से नहीं पूछा जा रहा था, अब यहाँ पर आया है तो आगे भी जरूर आएगा। सो न्यूक्लियर फिजन आप लोगों को जरूर जरूर पढ़कर जाना है, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट, सो अभी तक फिलहाल यही क्वेश्चंस हमें पता लगे हैं। यस, एक क्वेश्चन और बोला जा रहा है, that is your number series हो गया। टीचिंग एप्टीट्यूड में से ऑनलाइन एजुकेशनल पोर्टल्स जो होते हैं उसमें से आप लोगों का क्वेश्चन पूछा गया था। हम लोगों ने रिसर्च एप्टीट्यूड में थीसिस राइटिंग फॉर्मेट पढ़े थे जिसमें एमएलए का क्वेश्चन आया था, ठीक है, एमएलए का क्वेश्चन आया था। इसका एमएलए में से हम यही एक्सपेक्ट करते हैं, एमएलए में से हम यही हमेशा एक्सपेक्ट करते हैं कि आ, किस फॉर्मेटिंग को यहाँ पर यूज किया जाता है, है ना, यही पूछा गया था होगा शायद वो स्टूडेंट्स ने फिलहाल मुझे नहीं बताया है।
ठीक है, सो अभी तक अगर हम लोग देखें तो रिसर्च एप्टीट्यूड में से expected as it is question आए हैं, आईसीटी में से expected as it is question आए हैं, पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट थोड़ा सा मुझे अनएक्सपेक्टेड लग रहा है, जैसे कि इसमें प्रोटोकॉल्स का फिलहाल मुझे तो किसी स्टूडेंट ने कोई नहीं बताया कि क्वेश्चन आया है। न्यूक्लियर फिजन बताया गया है, ब्रीडर रिएक्टर बताया गया है, ठीक है, न्यूक्लियर फ्रीजन बताया है, ब्रीडर रिएक्टर बताया है। यूनिवर्सिटीज में से एंशिएंट इंडियन यूनिवर्सिटी एक एक्सपेक्टेड था, एनईपी 2020 भी एक्सपेक्टेड था। डेफिनेटली एक यहाँ से कुछ डिजिटल इनिशिएटिव या करंट अफेयर में से क्वेश्चन बना होगा हायर एजुकेशन में से, जो फिलहाल स्टूडेंट मिस कर रहे होंगे, है ना। सो इस चीज को आप लोगों ने थोड़ा सा ध्यान रखना है। रिसर्च में देखिए सैम्पलिंग मैंने आपको बताया था। तो ओवरऑल अगर मैं इस सेशन को आप लोगों को बताऊं सो इजी था, है ना, बहुत ज्यादा चीजें टफ नहीं थी। लॉजिकल रीजनिंग में से एक टॉपिक और बताया जा रहा है, that is हेत्वाभ्यास। हेत्वाभ्यास हम लोगों को जरूर पढ़कर जाना है। अगर हेत्वाभ्यास आया है तो डेफिनेटली नेक्स्ट शिफ्ट में हेतु आप लोगों से पूछा जाएगा, ठीक है, नेक्स्ट स्टेटमेंट में आप लोगों से हेतु जरूर पूछा जाएगा। इसके अलावा स्टूडेंट्स कम्युनिकेशन में आप लोगों से स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो communication unit number 4, so communication से स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस आए थे, जिसमें स्टूडेंट्स आप लोगों को खास ध्यान किस चीज पर देना था, खास ध्यान देना था कि जो बेसिक टर्म्स कम्युनिकेशन से रिलेटेड मैंने आपको बताई थी वो पढ़कर जानी थी, तो वहीं में से एक क्वेश्चन कम्युनिकेशन का पूछा गया था। और भी स्टूडेंट्स फिलहाल मुझे टीचिंग एप्टीट्यूड का एक भी क्वेश्चन यहाँ पर नहीं मिल रहा है, ठीक है। आप में से जो भी स्टूडेंट्स ये सेशन देख रहे हैं, आपने भी अगर examination दिया है तो मुझे एक बार अपडेट दे दीजिए। इसके अलावा इसके अलावा स्टूडेंट्स और भी कुछ टॉपिक्स हैं, अगर मुझे पता चलते हैं तो मैं डेफिनेटली आप लोगों को कमेंट सेक्शन में उन टॉपिक्स को पिन कर दूंगी। और जो भी स्टूडेंट्स हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में हैं, ठीक है, जो भी स्टूडेंट्स हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में हैं उन सभी स्टूडेंट्स के साथ मैं वहां पर भी लिस्ट शेयर कर दूंगी। ओके, और कुछ चीजें हैं जो बताना चाहती हूँ स्टूडेंट्स। तो देखिए Paper 1 preparation के लिए दिसंबर 2024 examination के लिए एक new batch हमारा कमिंग मंडे से स्टार्ट होने वाला है। इस बैच की सबसे खास बात ये है, सबसे खास बात ये है कि यहाँ पर हम एग्जाम से पहले लाइव लेक्चर्स के साथ आपका पूरा सिलेबस तो कवर करवाएंगे ही, साथ ही लाइव मॉक टेस्ट भी आपको practice करवाए जाएंगे। अभी जितने भी टॉपिक्स मैंने आप लोगों को बताए इस सेशन में, ठीक है, शिफ्ट 1 के analysis में जितने भी टॉपिक्स मैंने आप लोगों को बताए हैं वो सभी टॉपिक्स हमने ऑलरेडी पढ़े हैं। आप चाहो तो Global Online ऐप को डाउनलोड करके स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में इसको इस तरीके से कोर्स को सर्च कीजिए, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, डिटेल्ड कोर्स है। यहाँ पर आप देखिए जो भी टॉपिक्स मैंने आपको अभी बताए पेपर में पूछे गए हैं, वो सब चीजें हम लोगों ने यहाँ पर पढ़ी हुई हैं, ठीक है। सो इसी के साथ फिर अगला टॉपिक ये सभी टीचिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस भी बच्चे मुझे बता रहे हैं। सो टीचिंग एप्टीट्यूड में हमने ह्यूमन मेमोरी पढ़ा था, जिसमें आपका इम्प्लिसिट मेमोरी था, जिसमें हमारा एक्सप्लिसिट मेमोरी था, तो यहाँ से क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हैं, ठीक है। इम्प्लिसिट मेमोरी एक्सप्लिसिट मेमोरी में से आया है। इसके अलावा ब्लॉगिंग 2.0, देखो हम लोगों ने वेब 2.0 आईसीटी में पढ़ा है, वेब 2.1 पढ़ा है, ठीक है, ये सब चीजें हम लोगों ने पढ़ी है। तो इनका क्या मेन रोल होता है, जैसे आप लोगों से पूछा जा सकता है कि सोशल मीडिया कौन से वेब का एक पार्ट रहा है, ठीक है, इमोशनल वेब किसके अंदर आता है, तो ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए, पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके स्टूडेंट्स, सो फिर इसी के साथ चलिए डिस्कशन को एंड करते हैं। जो भी और टॉपिक्स होंगे मैं जैसे ही पता चलते हैं आपको ग्रुप में शेयर कर दूंगी। आप सभी क्या करिए, अपनी तैयारी में लगे रहिए, ये टॉपिक्स को जरूर रिवाइज कर लीजिए। So thank you so much and all the very best.